बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आ, आप सबके लिए एक अच्छी खबर, जी हाँ, जो भी पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं उन सभी छात्रों के लिए बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन, या जो भी हाई स्कूल कर रहे हो या इंटर पास कर चुके हो और इंजीनियरिंग फील्ड में जाना चाहते हो लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं है कि वो बीटेक वगैरह कर सके, तो उनके लिए पॉलिटेक्निक एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पॉलिटेक्निक के बारे में। इसका फॉर्म आ चुका है, आप कहाँ से कैसे अप्लाई करेंगे ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और हर एक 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 स्टेप आपको बताया जाएगा कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो में बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर अच्छा लगे। इससे रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट की जाएगी, इससे रिलेटेड आपको क्लासेस भी चलाए जाएंगे इसकी प्रिपरेशन से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं तो कि पॉलिटेक्निक के फॉर्म को कैसे फिलअप करेंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना होगा, जी हाँ सही होगा, यूथ की ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे आने के बाद इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आपको देख सकते हैं JEECUP 2021 UP polytechnic online form. तो इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही एक नए पेज पे आ जाएंगे। इस पे इससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म कब से फिल किया जाना स्टार्ट हुआ है। तो ये 26 फरवरी 2021 से स्टार्ट हुआ। लास्ट डेट अप्लाई करने की है 15 अप्रैल 2021। जी हाँ, अभी काफ़ी टाइम है। इसके पैरेलली अगर हम पे, यहाँ पे बात कर लें एग्ज़ाम डेट की, तो एग्ज़ाम डेट जो है इनका ये 15 से 20 जून के बीच में है। और फीस डिटेल की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये है, एस सी एस टी और पीएच के लिए दो सौ रुपये है। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं तो डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग तीन वर्षीय कोर्स जो भी कैंडिडेट करना चाहते हैं उनमें वो जो है हाई स्कूल पास होना चाहिए मिनिमम thirty five percent, P C M में उनका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। इसके अलावा डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में जो करना चाह रहे हैं तो class tenth with agriculture subject PCM and agriculture fifty percent mark होनी चाहिए। Fashion designing and garments technology के लिए class tenth and thirty five percent. तो यहाँ पे देख सकते हैं डिप्लोमा इन फार्मेसी के लिए आपको ten plus two exam in science stream with fifty percent mark होना चाहिए। और पीजी डिप्लोमा इन बायोटेक्नोलॉजी के लिए BSc degree in biology, chemistry और बायोकेमिस्ट्री सब्जेक्ट में होना चाहिए। तो इस तरीके से सारे कोर्सेज के लिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया गया। अप्लाई करने के लिए आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई नाउ के सामने ग्रुप ए दिया है, ग्रुप बी टू के दिया है और group E one E two दिया है। तो दोस्तों ग्रुप ए क्या होता है? इंजीनियरिंग के जितने भी तीन वर्षीय कोर्स हैं सभी ग्रुप ए के अंतर्गत आते हैं। तो अगर आप हाई स्कूल के बाद कोई इंजीनियरिंग का कोर्स करना चाहते हैं, चाहे mechanical, civil, electrical, IT, computer science, जिस भी ट्रेड में आप जाना चाहते हैं तो आपको ग्रुप ए का फॉर्म अप्लाई करना होगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे ग्रुप ए के बारे में।
कि कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। सिंपल सा इस लिंक पे आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद एक नए पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे लॉगिन करने के लिए कह रहा है, लेकिन आपको सिंपल से सबसे पहले आपको क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप अच्छे से सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ लीजिए, सारी जानकारी यहाँ पे दी गई है। पंजीकरण कैसे करना है, क्या-क्या है, सारे स्टेप आपको दिए हैं। फ़ोटो कैसे अपलोड करनी है, फ़ोटो की साइज़ जो है यहाँ पे देख सकते हैं कैसे दिया है, दस से कम नहीं होना चाहिए और दो सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और सिग्नेचर चार से तीस के बी के बीच में होनी चाहिए। तस्वीर की हाइट और विड्थ यहाँ पे दी गई है, किस तरीके से होनी चाहिए, सिग्नेचर का भी दिया गया है, सारी जानकारी यहाँ पे। आप पेमेंट किस माध्यम से कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे सब कुछ आपको इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो चलिए आप आपको जल्दी जल्दी से आगे भी दिखाएंगे। तो इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक टू प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अपने से ही आप खुद से ये फॉर्म अप्लाई कैसे कर सकते हैं। इसके अलावा आप ये फॉर्म सहयोगा यूथ के ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग सर्विस से भी अप्लाई करवा सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मात्र ऑर्डर देके अप्लाई करवा सकते हैं, जिसके लिए आपको कहीं आना जाना नहीं पड़ेगा, बहुत कम चार्जेस आपके फिल किए जाएंगे। तो यहाँ पे कैंडिडेट नेम फिल करना है, ध्यान रहे सारे नाम जो है आपके कैपिटल लेटर में होने चाहिए। तो चलिए अब जल्दी जल्दी से फिल कर ले रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपके पास जो है voter ID, passport, bank passbook with photograph तो और एनी वैलिड आईडी। तो अगर आपके पास अपना आप आधार कार्ड लगवाना चाह रहे हैं, आधार कार्ड लगा रहे हैं, तो any other valid government identity with photograph वाले पे क्लिक करना है। वोटर आईडी लगाना चाह रहे हैं तो ये, पासपोर्ट लगाना चाह रहे हैं, बैंक पासबुक, तो इस तरीके से आप इनमें से कोई एक लगाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम सेलेक्ट कर दे रहे हैं वोटर आईडी। और आप वोटर आईडी अगर आपका नहीं है हाई स्कूल की, क्योंकि जो भी छात्र अप्लाई करेंगे उनके पास तो नहीं होगा, तो उन सभी छात्रों को केवल यहाँ पे अदर वाले पे क्लिक करके आधार कार्ड, अपना आधार नंबर इंटर कर लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा है, चलिए हो गया। अब जल्दी से यहाँ पे आपको ये नंबर इंटर करना है, ठीक है, जो भी अपना आपका नंबर हो ये आप उसका आइडेंटिटी पहचान पत्र क्रमांक, उसके बाद नाम यहाँ पे सबसे पहले गांव का नाम विलेज, तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो, तो हम जल्दी जल्दी से इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पासवर्ड जनरेट करना है, ये कैपिटल लेटर में होना चाहिए और कम से कम स्मॉल लेटर में एक होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर और एक यहाँ पे डिजिट में होना चाहिए। तो इस तरीके से आप जब अपना पासवर्ड क्रिएट करेंगे तो आपका आसानी से बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सुरक्षा प्रश्न सेलेक्ट करना है और उसका आंसर आपको देना है। ये आपको ध्यान में रखना है, इनकेस अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो इसके थ्रू आप अपना फिर से जनरेट करवा सकते हैं पासवर्ड। इसके बाद ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद फिर आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जैसे ही आप टिक करेंगे तो ऐसे ही इस तरीके का पॉपअप आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। इसको आपको क्लोज करना है और यहाँ पे सब कुछ पे आपको इस पे टिक करना है कि हाँ सारे डिटेल आपके द्वारा भरे गए वो सही हैं। जी हाँ, जब तक आप टिक नहीं करेंगे तब तक आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा। तो इस तरीके से आप फॉर्म को फाइन सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आप एक नए पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन नंबर दिखेगा, तो इसको आप नोट भी कर लेंगे, क्योंकि अगर इन केस अगर आप एप्लीकेशन नंबर आपके मोबाइल पे नहीं आता, हालांकि आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर एप्लीकेशन नंबर चला जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी, वहाँ से आप देख सकते हैं, लॉगिन करने में दिक्कत नहीं होगी। तो आप कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो जल्दी जल्दी से यहाँ पे आपको अपने बेसिक डिटेल्स फिल करने हैं इतनी सारी। तो चलिए देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहले यहाँ पे राष्ट्रीयता, कैटेगरी, यहाँ पे नॉट अप्लीकेबल, तो आप अपने हिसाब से जो भी होगा वो आप टिक कर लीजिएगा। अर्बन रूरल, पात्रता, डोमिसाइल आप यूपी, अल्पसंख्यक क्या आप हैं, और इसके अलावा क्या आपने अन्य समूह के लिए किया है तो नहीं, अगर किए होंगे तो यस। इसके अलावा ग्रुप ए, तो ग्रुप ए के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे आपका ग्रुप दिखेगा जिस ग्रुप के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। और चलिए यहाँ पे इसके नीचे आपको सेलेक्ट करना होगा डिस्ट्रिक्ट, अपना होम डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद यहाँ पे परीक्षा सेंटर आप कहाँ पे चाह रहे हैं, ध्यान दीजिएगा आपको परीक्षा सेंटर यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे जिस अकॉर्डिंग उसी हिसाब से आपको मिलेगा। चलिए हम रैंडमली कोई सेलेक्ट कर ले रहे हैं इस तरीके से आपको बस दिखाने के लिए। तो यहाँ पे इस तरीके से जो भी आप सेलेक्ट करेंगे तो उसी के अकॉर्डिंग जो पहले पे रहेगा वही आपको ninety percent, ninety eight percent chance रहता है वही आपको मिलेगा। इसके बाद टेंथ और इक्विवेलेंट पे आपको टिक करना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है ईयर ऑफ पासिंग, अपीयरिंग, क्लास टेंथ तो भी जो भी है, अगर रिजल्ट आपका आ गया है यहाँ से बोर्ड का नाम आप देंगे, रिजल्ट मोड क्या था, परसेंटेज था, आपको यहाँ पे रोल नंबर देना है, ध्यान देना है यहाँ पे रोल नंबर देना है, टोटल नंबर यहाँ पे देना है, कितना था टोटल नंबर, तो जितना टोटल नंबर रहा होगा कितना उसमें मिला है।
और यहाँ पे परसेंटेज आपका दिख जाएगा। यहाँ पे आपको रोल नंबर आपको इंटर करना वो, इंस्टीट्यूट नेम एंड एड्रेस आपको इंटर करना है। और इंस्टीट्यूट पिन कोड यहाँ से आपको इंटर कर लेना है। उसके बाद ये आप कैप्चा जो है इंटर कर लेंगे। ये सारी चीज़ें इंटर करने के बाद फिर आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से फिर से आपका के पास ये पॉप दिखेगा, आपको फिर से इन सभी पे टिक करना है। और एक चीज़ यहाँ पे आप अच्छे से पहले चेक कर लीजिए कि क्या आपने आपके द्वारा फिल किए गए सारे इन्फॉर्मेशन सही है। उसके बाद इस पर टिक करिएगा जिससे कोई भी त्रुटि होने की अगर संभावना हो वो ख़त्म हो जाए, तो त्रुटि नहीं होगा। तो इस तरीके से आप फॉर्म में अब अगला स्टेप करना है, फ़ोटो अपलोड, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। क्लिक करिए आप इस पर और यहाँ पे आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। सिंपल सा आप इस पर जाइए, फोटोग्राफ पे जाना है और आपको यहाँ पे इस तरीके से फ़ोटो और सिग्नेचर आपका आ गया और इसके बाद आप सबमिट कर लीजिएगा। अगर कोई भी दिक्कत आ रही है फ़ोटो या सिग्नेचर अपलोड करने में तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। तो इस तरीके से देख सकते हैं आपके सामने दिखेगा, यहाँ पे आपको सेल्फ वेरीफाइड करना है कि हाँ आप विदाउट मास्क है। Self recent photograph in colour are black and white with 80% face जिसमें होना चाहिए और बैकग्राउंड इस तरीके से वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पे भी आपको टिक करना है कि हाँ आप वेरीफाई करना है कि आपके द्वारा फिल किया गया सब कुछ कैसे होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पे आपको जी हाँ ये कैप्चा फिल करके फिर आपको अपलोड पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो फ़ोटो होना चाहिए विदाउट मास्क होना चाहिए और visual including ears against white background पर दिखना चाहिए। तो उसके बाद अपलोड पे क्लिक करेंगे, ये आपका फ़ोटो डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड हो गए। इस तरीके से सारी इन्फॉर्मेशन अब बस आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के साथ ही आपका सारा फॉर्म कम्प्लीटली फिल हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये दोनों पे क्लिक करके आप ओटीपी जाएगा और उसको आप इंटर करोगे वेरीफाई हो जाएगा। फिर इस पर भी आप ईमेल पे ऐसे क्लिक करके आप को वेरीफाई कर लेना है। तो अगर कोई भी दिक्कत आए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। फिर पेमेंट करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट का लिंक दिखेगा, आगे बढ़ जाना है, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ फिर से यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे। तो आप ऐसा नहीं कोई भी आप एक सेलेक्ट करेंगे, दोनों पेमेंट रिसीव करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर यहाँ पे सारी डिटेल्स आप अपना चाहे कार्ड नंबर से, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से फिल करिए, या इंटरनेट के माध्यम से, या यूपीआई के माध्यम से, नेफ्ट के माध्यम से, ब्रांच, तो किसी भी माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं।
तो दोस्तों अगर कोई भी दिक्कत आए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। इस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप कर लेना है। तो बहुत ही बेहतरीन अवसर है जो भी डिप्लोमा करना चाहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।